मेरा चेहरा कैसे चमक रहा है, नेचुरली ग्लो कर रहा है। अगर आपको भी अपना चमकता हुआ चेहरा चाहिए तो आज की इस वीडियो को जरूर देखना और Radha Skincare चैनल को सब्सक्राइब। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel.
ज़रूर कर लेना।
आप देख रहे हो Radha Skincare चैनल और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ गिलास इसकी रेमडी। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे, PIGMENTATION है या फिर किसी वजह से आपकी स्किन काली पड़ गई है, टैनिंग हो गई है, तो उसको बहुत ही तेज़ी से रिमूव करेगी और आपकी स्किन को ग्लास स्किन बनाएगी। इस ग्लास स्किन रेमेडी को बनाने के लिए आपको एक क्लीन बॉल में टू टी स्पून बेसन लेना है, यानी ग्राम फ्लोर। बेसन आपके चेहरे से दाग धब्बे को रिमूव करेगा, PIGMENTATION को हटाएगा, सन टैन को हटाएगा और आपकी स्किन को टाइट भी बनाएगा। नेक्स्ट आपको कस्तूरी टर्मरिक डाल देना है, यानी हल्दी। हल्दी में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी जो होती है आपके रंग को अंदर से निखार कर बाहर लाती है। नेक्स्ट आपको आधा टोमेटो का पल्प डाल देना है। टोमेटो में नेचुरली ब्लीचिंग प्रॉपर्टी जो होती है स्किन को ब्लीच करता है, आपके चेहरे पे जितनी भी मैल गंदी उसको बहुत ही तेज़ी से रिमूव करेगा। टोमेटो सूट नहीं करता तो इसकी जगह आप लेमन जूस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको थोड़ा सा रॉ मिल्क डालकर पैक बनाकर रेडी कर लेना है। मिल्क नहीं है तो इसकी जगह आप रोज़ वाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आपका पैक बनकर हो जाएगा रेडी। दोस्तों ये पैक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो चलिए मैं आप लोग को बता दी इसको आपको लगाना कैसे है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने फेस को करना है क्लीन। क्लीन फेस पर इस पैक की मोटी सी लेयर लगा लेना है एंड अपने नेक पर भी ज़रूर लगाना है। अगर नेक पर नहीं लगाओगे तो नेक आपकी अलग से काली दिखेगी, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। लगा लेना। इस पैक को आपको हफ्ते में तीन दिन लगाना है और एक महीने तक आपको कंटिन्यू लगाना है। आप देखोगे आपके चेहरे से दाग धब्बे हैं वो रिमूव होने लगेंगे, PIGMENTATION रिमूव हो जाएगी, सन टैन भी रिमूव हो जाएगी, आपकी एकदम क्लीन क्लियर बेदाग खूबसूरत हेल्दी हो जाएगी। लगाने के बाद आपको दस मिनट के लिए अपने फेस पर रखना है एंड उसके बाद आपको निकालना कैसे मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें दोस्तों। तो अभी दोस्तों मुझे दस मिनट कंप्लीट हो चुके हैं और अब आपको क्या करना है, जो बचा हुआ टोमेटो था ना, पल्प डाल, वही टोमेटो लेकर आपको करना है मसाज। मसाज करने से ये पैक और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा। आपके चेहरे पे जितने भी ब्लैक एंड वाइट हेड्स है वो रिमूव हो जाएंगे, जो ख़राब स्किन है, डेड स्किन, वो भी निकल जाएगी और आपकी स्किन एकदम क्लीन हो जाएगी। पाँच मिनट के लिए मसाज करो, उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए। सो गाइस मैंने फेस को वॉश कर लिया और आप लाइव रिजल्ट देख सकते हो, मैंने कुछ भी नहीं लगाया। मेरा चेहरा कितने ज़्यादा क्लीन लग रहा है और काफ़ी ग्लो भी कर रहा है। आप देख पा रहे हो मेरा चिक्स और नोज कितने ज़्यादा ग्लो कर रहे हैं। तो आप इस पैक को बना के ज़रूर लगाना। होप आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्प लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक बनाओ कमेंट करके जरूर बताना। Thank you for watching, bye bye.